हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम सिलोजिज्म का नेक्स्ट पार्ट करने जा रहे हैं। सिलोजिज्म में Either or Case को हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। प्रीवियस वीडियो में हमने जो है सिलोजिज्म के बेसिक कंसेप्ट्स की बात की, कैसे उसके अंदर हम वैल्यू को असाइन करेंगे। तो आज इस सेशन में हम जो करने जा रहे हैं वो सिलोजिज्म के अंदर Either or Case और Neither nor Case को आइडेंटिफाई करेंगे। तो सबसे पहले देखिए Either or Case के लिए क्या-क्या कंडीशंस होंगी। Conditions for Either or Case, इसमें देखिए क्या-क्या होना चाहिए। Elements must be same in both the conclusion. दोनों कंक्लूजन के अंदर एलिमेंट्स जो है ना वो क्या होने चाहिए बेटा, सेम होने चाहिए। One conclusion must be positive and other should be negative. एक कंक्लूजन आपका पॉजिटिव होना चाहिए और दूसरा क्या होना चाहिए, नेगेटिव होना चाहिए। Both the conclusion must be false, और दोनों कंक्लूजन क्या होने चाहिए, फॉल्स होने चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल हमें इसको कंक्लूजन से इसको आइडेंटिफाई करना है। जैसा कि मैंने इसमें बताया एलिमेंट सेम होने चाहिए। जैसा कि इसमें लिखा no pen are pencil, some pens are pencil. तो यहाँ पेन है, यहाँ पेंसिल और यहाँ भी पेन और यहाँ भी पेंसिल, दोनों कंक्लूजन में एलिमेंट्स जो है ना वो सेम है। हमारी फर्स्ट कंडीशन हो गई। नेक्स्ट, एक पॉजिटिव होना चाहिए, दूसरा नेगेटिव। तो एक पॉजिटिव और दूसरा क्या है, नेगेटिव है। अब उसके बाद में तीसरी जो कंडीशन है, both the conclusion must be false. जब इन कंक्लूजन को हम स्टेटमेंट से चेक करेंगे तो दोनों कंक्लूजन हमारे क्या होने चाहिए, फॉल्स होने चाहिए। तो उसमें हम बोलेंगे Either फर्स्ट और सेकंड फॉलोज। ओके, तो इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट भी है जो आपको याद कर रखना है। If there is possibility in conclusion never check for Either or Case. अगर कंक्लूजन के अंदर बेटा पॉसिबिलिटी गिवन है तो फिर आपको जो है ना Either or Case को चेक नहीं करना है। ओके, अब कुछ एग्जांपल्स मैं आपके सामने करवा रहा हूँ Either or Case के। देखिए इसमें स्टेटमेंट में गिवन है some tables are chairs. Next second statement है some chairs are cars. Third statement है all cars are ball. Okay, अब इसमें कंक्लूजन गिवन है no table is ball, some balls are table. तो देखिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे स्टेटमेंट के अंदर सम आ गया, तो ये क्या हो गया आपका पॉजिटिव स्टेटमेंट। यहाँ भी सम है, ये भी पॉजिटिव, यहाँ भी ऑल है, ये भी क्या है, पॉजिटिव स्टेटमेंट है। अब फिर करेंगे value assign. Some tables are chair, some में वैल्यू क्या होगी दोनों की, फिफ्टी फिफ्टी। यहाँ भी some chairs are cars, fifty fifty. All आ गया तो वैल्यू फर्स्ट वाले की हंड्रेड, दूसरे वाले की फिफ्टी। अब इसमें देखिए Either or Case के लिए एलिमेंट सेम होने चाहिए इन बोथ द कंक्लूजन. यहाँ टेबल है, यहाँ बाल है, यहाँ पे बाल और यहाँ पे क्या है, टेबल है। फर्स्ट कंडीशन हमारी सेटिस्फाइड होगी। सेकंड कंडीशन, एक पॉजिटिव होना चाहिए, दूसरा क्या होना चाहिए, नेगेटिव होना चाहिए, वो भी हो गया। थर्ड कंडीशन है both the conclusion must be false, और दोनों कंक्लूजन क्या होने चाहिए आपके, फॉल्स होने चाहिए। तो इनको हम चेक करेंगे। अब देखो इसमें ये नेगेटिव कंक्लूजन है और तीनों जो स्टेटमेंट हो क्या है, पॉजिटिव। तो इसमें आपको जो है डायरेक्ट देखिए बेटा, पॉजिटिव स्टेटमेंट्स का हमेशा पॉजिटिव कंक्लूजन आता है, नेगेटिव कंक्लूजन नहीं आता। तो ये हमारा डायरेक्ट रॉन्ग हो रहा है। वैसे आप इसको चेक भी कर लोगे, No table is ball, ball आपका स्टेटमेंट थर्ड में है, टेबल आपका स्टेटमेंट फर्स्ट में है। अगर इनको हम मर्ज भी करेंगे तो पॉजिटिव पॉजिटिव कभी भी नेगेटिव कंक्लूजन नहीं आता है, पॉजिटिव पॉजिटिव स्टेटमेंट का हमेशा पॉजिटिव कंक्लूजन आता है, तो ये गलत हो गया हमारा। ओके, इसमें भी अगर हम वैल्यू असाइन करेंगे तो नो के केस में टेबल की हंड्रेड और बॉल की भी क्या हो जाएगी हंड्रेड, या सम बॉल्स में बॉल की फिफ्टी और टेबल की क्या आ गई ऑल्सो फिफ्टी। अब यहाँ देखिए सम बॉल्स आर टेबल, बॉल आपका स्टेटमेंट है आपका स्टेटमेंट थर्ड में और टेबल आपका स्टेटमेंट फर्स्ट में। अब हमें पहले देखिए यहाँ किसको मर्ज करना पड़ेगा, कार को मर्ज करना पड़ेगा। स्टेटमेंट सेकंड और थर्ड को मर्ज करो, कार्स यहाँ पे मर्ज हो जाएगा। मर्ज होने की कंडीशन क्या है कि एलिमेंट्स जो है ना कॉमन होने चाहिए दोनों स्टेटमेंट में, और एटलीस्ट एक एलिमेंट्स की वैल्यू जो हंड्रेड होनी चाहिए। अब ये बन गया हमारा सम चेयर्स आर बॉल। अब देखिए यहाँ पे चेयर्स आपकी मर्ज नहीं हो रही हैं, कॉमन तो है बट उनकी जो है कम से कम एक की वैल्यू हंड्रेड नहीं है, तो ये कंक्लूजन भी हमारा गलत हो जाएगा। और वैसे भी ये डायरेक्ट तो गलत हो रहा था, तीनों स्टेटमेंट पॉजिटिव हैं। तो यहाँ पे देखिए टेबल की जो है ना, तो ये जब आपका मर्ज नहीं हो रहा तो ये कंक्लूजन आपका फॉलो नहीं होगा। ओके, तो आप तीनों कंडीशन हमारी सेटिस्फाइड होगी, तो इसमें हम कह सकते हैं आइदर फर्स्ट और सेकंड फॉलोज। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, इसमें all pen are pencil statement में गिवन है, all pencils are eraser, some eraser are book, all books are copy. तो यहाँ पे ऑल आया हुआ है पॉजिटिव स्टेटमेंट है, यहाँ भी ऑल है पॉजिटिव स्टेटमेंट में, यहाँ सम है पॉजिटिव और यहाँ पे all books are copy positive, चारों स्टेटमेंट हमारी पॉजिटिव हैं। उसके बाद में हम वैल्यू असाइन कर लेंगे। ऑल के केस में हंड्रेड फिफ्टी, यहाँ पे हंड्रेड फिफ्टी, यहाँ पे सम है तो फिफ्टी फिफ्टी, यहाँ पे हंड्रेड फिफ्टी। अब कंक्लूजन में देखिए some eraser are pen, no eraser is pen, elements हमारे सेम हो गए, फर्स्ट कंडीशन हो गई, एक पॉजिटिव है दूसरा क्या है नेगेटिव है। अब जो थर्ड कंडीशन है, दो कंडीशन हमारी आइदर और केस की सेटिस्फाइड हो गई हैं, बट देखिए थर्ड कंडीशन में जब हम सोल्व करेंगे सम इरेजर और पेन, ये जो इरेजर और पेन है आपका, इरेजर आपका सेकंड स्टेटमेंट में है और पेन आपका स्टेटमेंट फर्स्ट में, तो यहाँ पे पेंसिल जो है वो आपकी क्या हो जाएगी बेटा, मर्ज हो जाएगी, कॉमन है और एटलीस्ट एक की वैल्यू भी क्या है आपकी हंड्रेड है। अब देखो इसमें इरेजर की इनकम फिफ्टी, एक्सपेंडिचर फिफ्टी है, पेन की इनकम हंड्रेड, एक्सपेंडिचर क्या है बेटा फिफ्टी है। मैंने आपको बताया था एक्सपेंडिचर कभी भी इनकम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, अगर वो ज़्यादा होता है तो कंक्लूजन फॉलो नहीं करता है। तो इसमें हमारा ये कंक्लूजन फॉलो हो गया फर्स्ट वाला। अब देखो इसमें सारी स्टेटमेंट पॉजिटिव हैं तो नेगेटिव कंक्लूजन आ नहीं सकता, डायरेक्ट इसको हम रॉन्ग कर देंगे। अब इसमें आइदर केस नहीं लगेगा, इसमें आएगा आपका आंसर ओनली फर्स्ट फॉलोज। दो कंडीशन तो हमारी सेटिस्फाइड हो गई थी आइदर केस में, बट थर्ड वाली जो कंडीशन वो सेटिस्फाइड नहीं हो रही, क्योंकि दोनों कंक्लूजन गलत होंगे तभी हम बोलेंगे कि आइदर फर्स्ट और सेकंड फॉलोज, तो इसका आंसर आएगा ओनली फर्स्ट फॉलोज। अब इसमें देखें नेक्स्ट एक क्वेश्चन और आपका, all mangoes are grapes, all आ गया positive statement, some grapes are not orange, some not के केस में नेगेटिव, नोट आ गया, कैसी स्टेटमेंट हो जाएगी आपकी नेगेटिव। अब आ गया ओनली मैंगोज आर बनाना, यहाँ पे ओनली का एक स्टेटमेंट के अंदर एक नया वर्ड आपके सामने आया, इसको मैं एक्सप्लेन करूँगा। ओके, इसमें देखिए ओनली को जो आप कैसे कन्वर्ट करोगे, ओनली को आप ऑल में कन्वर्ट करना है, ये एलिमेंट्स एक्सचेंज हो जाएंगे। ओनली मैंगोज आर बनाना, तो इसको मैं लिख दूंगा all bananas are mangoes. All bananas are mango लिखने के बाद में ऑल में यहाँ फर्स्ट के हंड्रेड और सेकंड वाले की फिफ्टी, कैसा कंक्लूजन हो जाएगा आप, सॉरी कैसी स्टेटमेंट हो जाएगी आपकी पॉजिटिव। अब इस पर आ जाओ कंक्लूजन पे, no banana is orange, some orange is banana, तो एलिमेंट सेम हो गए, बनाना ऑरेंज ऑरेंज बनाना, एक पॉजिटिव है दूसरा क्या है आपका नेगेटिव है। अब चलते हैं हम तीसरी थर्ड कंडीशन पे। Okay, both the conclusion must be false, तो हमने चेक किया कोई भी जो बनाना है वो ऑरेंज नहीं है, नो बनाना इज ऑरेंज। अब देखो आपका बनाना जो है स्टेटमेंट थर्ड में है और ऑरेंज जो है वो आपका स्टेटमेंट सेकंड में है। अब देखिए हम कैसे करेंगे, आप ये कर लो, आप यहाँ से पहले मैंगो को मर्ज कर लो, स्टेटमेंट थर्ड और फर्स्ट को मर्ज करेंगे, all mangoes are grapes, all bananas are mangoes, तो यहाँ पे जो है आपका मैंगो मर्ज हो जाएगा, कॉमन है और एटलीस्ट एक की वैल्यू क्या है हंड्रेड है। अब आ जाएगा ऑल बनानाज आर ग्रेप्स, सभी बनाना क्या है ग्रेप्स हैं। तो देखिए यहाँ पे ग्रेप्स अब आपका मर्ज नहीं हो रहा है बेटा, क्योंकि मर्ज होने के लिए मैंने क्या बताया था आपको, एटलीस्ट एक की वैल्यू क्या होनी चाहिए हंड्रेड होनी चाहिए, और इनमें आपकी हंड्रेड नहीं है तो इनके बीच में कोई भी रिलेशन नहीं बनेगा, तो ये आपका क्या हो गया फॉल्स हो गया। ऐसे सम ऑरेंज इज बनाना, अभी आपका गलत हो जाएगा क्योंकि ऑरेंज और बनाना, ऑरेंज वाला नेगेटिव स्टेटमेंट है और बनाना वाली पॉजिटिव, तो पॉजिटिव और नेगेटिव स्टेटमेंट का कंक्लूजन में से क्या आता है नेगेटिव आता है, बट ये आपका पॉजिटिव कंक्लूजन है, तो ये आपका डायरेक्ट गलत हो रहा है, तो इसमें आपका आइदर और केस लग जाएगा। ये ओनली वाले केस को आप ध्यान से रखना, इसको हम ऑल में कन्वर्ट करेंगे स्टेटमेंट को। ओके, तो ये था हमारा आइदर और केस के कुछ क्वेश्चंस। नेक्स्ट अब हम चलते हैं conditions for neither nor case. इसमें देखिए बेटा, both the conclusion must be false, दोनों कंक्लूजन क्या होने चाहिए आपके गलत होने चाहिए। Elements of conclusion must be different, इसमें जो है ना एलिमेंट्स नाइदर नोर केस में डिफरेंट होंगे आपके, उसमें एलिमेंट्स क्या होने चाहिए सेम। जैसे इसमें लिखा no pens are eraser, all pens are pencil, element भी डिफरेंट है और दोनों कंक्लूजन स्टेटमेंट से जब हम चेक करेंगे तो क्या होने चाहिए वो फॉल्स होने चाहिए। जैसा कि यहाँ पे एक पॉइंट और है, neither nor case exist in possibility.
अगर आपके कंक्लूजन में कोई पॉसिबिलिटी गिवन है तो उसमें आपका नाइदर नोर केस एग्जिस्ट कर सकता है, बट आपका आइदर और केस एग्जिस्ट नहीं होगा। तो अब इसमें देखिए, जैसे ये क्वेश्चन आपके सामने, all pen are pencils, all आ गया पॉजिटिव स्टेटमेंट है, no pencil eraser negative statement है, all eraser are book positive statement है, some books are copy positive statement है। अब इसमें देखिए कंक्लूजन में some pencils are books positive conclusion हो गया, all eraser are copy positive conclusion हो गया। अब इसको आप चेक करो, पेंसिल और बुक, बुक आपका जो है स्टेटमेंट थर्ड में भी है और फोर्थ में भी है, और पेंसिल है आपका स्टेटमेंट फर्स्ट में और सेकंड के अंदर। तो देखिए इसमें हम स्टेटमेंट सेकंड और थर्ड को मर्ज कर लेंगे, तो यहाँ पे बेटा आपका इरेजर मर्ज हो जाएगा। ओके, कॉमन है दोनों में, एटलीस्ट एक की वैल्यू भी क्या है, हंड्रेड है। बट देखिए अब ये पॉजिटिव कंक्लूजन है आपका, सॉरी ये थर्ड पॉजिटिव स्टेटमेंट है और सेकंड नेगेटिव स्टेटमेंट। तो पॉजिटिव नेगेटिव स्टेटमेंट का कंक्लूजन हमेशा क्या आना चाहिए, नेगेटिव आना चाहिए, बट यहाँ पे पॉजिटिव कंक्लूजन है तो ये आपका गलत होगा। नेक्स्ट ऐसे ऑल इरेजर्स आर कॉपी। अब इसमें देखिए कॉपी आपका जो है स्टेटमेंट फोर में है, इरेजर आपका स्टेटमेंट थर्ड में है, तो यहाँ से आपका बुक मर्ज नहीं हो रहा है, तो इरेजर और कॉपी के बीच में कोई रिलेशन नहीं निकलेगा, ये मर्ज नहीं होंगे तो और क्या हो जाएगा बेटा आपका ये फॉल्स हो जाएगा। तो इसमें हमारा नाइदर कोस नाइदर नोर केस लगेगा, neither first nor second follows. तो ये जो कंडीशंस मैंने नाइदर नोर केस के लिए बताई हैं, दोनों कंक्लूजन फॉल्स होने चाहिए और एलिमेंट्स इसमें क्या हो सकते हैं, डिफरेंट हो सकते हैं। नेक्स्ट एक एग्जांपल और देखिए, <clears throat> यहाँ पे है some shirts are top, some tops are pant, some pants are jeans. तो यहाँ पे हम देखेंगे, जैसा कि मैंने स्टेटमेंट में बताया, some shirts are top, some आ गया, कैसी स्टेटमेंट है ये आपकी, positive. Some tops are pant, कैसी स्टेटमेंट हो गई, positive. Some pants are jeans, कैसी स्टेटमेंट हो गई, पॉजिटिव। अब इसमें देखो कंक्लूजन में आ गया at least some shirts are pant, और सेकंड कंक्लूजन में आ गया at least some tops are jean jeans. तो यहाँ से हमें बेटा एटलीस्ट को इग्नोर करना है, इसका कोई लॉजिक नहीं है, हम डायरेक्ट कंक्लूजन को सम से स्टार्ट करेंगे। इनको आप कट भी कर सकते हो, इग्नोर करके चलना है। सम आ गया, कैसा कंक्लूजन हो गया आपका, पॉजिटिव, और यहाँ पे भी सम आ गया, कैसा कंक्लूजन हो गया आपका, पॉजिटिव। अब इसमें देखिए some shirts are pant, value assign कर लेंगे फिफ्टी फिफ्टी। अब देखो आपका पैंट जो है वो आपका स्टेटमेंट सेकंड में है और शर्ट स्टेटमेंट फर्स्ट में, तो यहाँ पे टॉप्स को हम मर्ज करेंगे, कॉमन है लेकिन ये मर्ज नहीं हो रहा, और मर्ज नहीं होगा तो हमारा कंक्लूजन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ऐसे सम टॉप्स आर जीन्स. अब देखिए आपका टॉप आपका स्टेटमेंट सेकंड में, जींस आपका स्टेटमेंट थर्ड में। यहाँ पे पेंट आपका मर्ज नहीं हो रहा है क्योंकि मर्ज करने कंडीशन में कॉमन तो है बट एटलीस्ट एक की वैल्यू हंड्रेड नहीं है, तो ये भी आपका मर्ज नहीं हो रहा, तो कंक्लूजन क्या होगा, गलत हो गया। तो इसको हम बोलेंगे neither conclusion first nor second follows. तो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस सेशन में हमने आपको आइदर और केस और नाइदर नोर केस के क्वेश्चंस किए थे। तो इन वीडियो को आपको केयरफुली देखना है अच्छे से और इन रिलेटेड क्वेश्चंस को आपको सोल्व करना है। Okay, thanks.